नमो नमः। आज हम लोग Sanskrit NCERT part three class eighth का पहला लेसन स्टार्ट करते हैं, जिसका नाम है सुभाषितानि। सुभाषित शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है, सु प्लस भाषित। सु का अर्थ होता है सुंदर या मधुर, भाषित का अर्थ है वचन। इस तरह सुभाषित का अर्थ क्या हुआ? सुंदर या मधुर वचन। इस पाठ में सूक्ति मंजरी, नीति शतकम, मनुस्मृति, शिशुपाल वधम, पंचतंत्र, कई रोचक पुस्तकों के श्लोक इसमें संग्रहित हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला श्लोक क्या है। गुणा गुणगेशु गुणा भवन्ति ते निर्गुणम प्राप्य भवन्ति दोषा सुस्वादुतोया प्रभवन्ति नद्या समुद्रमासाद्य भवन्ति पेया। अब इसका अर्थ क्या हुआ आपको बताते हैं कि गुणा गुणगेशु, गुणा माने बहुत सारे गुण, गुणगेशु माने गुणियों में, जब बहुत सारे गुण गुणियों में होते हैं, गुणवान व्यक्तियों में होते हैं, तो वो क्या होते हैं? वो गुण होते हैं, अच्छाई होते हैं। और ते निर्गुणम प्राप्य भवन्ति दोषा, और वही गुण अगर निर्गुणों में हो जाते हैं, वही गुण अगर किसी निर्गुणों में हो जाते हैं तो वही गुण क्या हो जाते हैं? दोष बन जाते हैं। किस तरीके से? जिस तरीके से सुस्वादु तोया माने जल वाली, प्रभवंती नदियाँ, स्वादिष्ट जल वाली नदियाँ जब तक नदियों में रहती हैं तो तो उसका जल बहुत स्वादिष्ट होता है, लेकिन अगर वही नदियाँ समुद्र में, समुद्र आसाद्य माने गिरना, अगर वही नदियाँ समुद्र में जाके मिल जाती हैं तो भवंत अपेया, अपेया माने पीने योग्य नहीं रहती। वही नदियों का जल, वही जल पीने योग्य नहीं रहता। समुद्र का जल पीने योग्य होता है और समुद्र में कहाँ सब नदियों का जल मिलता है। तो जब तक नदियों में जल रहता है तो वो सुस्वाद रहता है, मतलब बहुत स्वादिष्ट होता है, गुणवान होता है। और वही नदियों का जल अगर समुद्र में मिल जाता है तो वो पीने योग्य नहीं रहता। किस तरीके से? जिस तरीके से गुण यदि गुणियों में होते हैं, गुणियों मतलब अच्छे व्यक्तियों में होते हैं तो वो गुण कहलाते हैं, और वही गुण अगर बुरे व्यक्ति में आ जाए, निर्गुणों में चले जाएं तो वो दोष हो जाते हैं। ठीक है, जिस तरीके से नदियों का जल नदियों में रहता है तो पीने योग्य रहता है, स्वादिष्ट होता है, और वही जल जब समुद्र में मिल जाता है तो अपेय हो जाता है, पीने योग्य नहीं रहता।
ठीक है, समझ में आया आपको? चलिए दूसरा पढ़ते हैं। दूसरा क्या है? साहित्य संगीत कला विहीना साक्षात पशु पुक्ष विषाणहीना तृणम न खादन खादन्नपि जीवमाना तद भागधेयम परमं पशूनाम। अब इसका अर्थ क्या है? साहित्य संगीत कला विहीना, जो व्यक्ति साहित्य संगीत कला कलाओं से रहित है, विहीना माने रहित है, वो कैसा है? साक्षात पशु, पुक्ष विषाणहीना, पुक्ष माने पूछ, विषाण माने सींग, तो वो साक्षात कैसे पशु के समान है? जिसके पूंछ और सींग नहीं है, ऐसे पशु के समान है। कैसा? जो क्या कहते हैं, तृणम ना खादन्नपि जीव माना, जो घास नहीं खाता हुआ भी जिंदा है। जी जीव माना माने जिंदा है। तद भागधेयम परमम पशुनाम, ये उन पशुओं का महान भाग्य है। अर्थात साहित्य संगीत कला से रहित मनुष्य पशु के समान है जो घास भी नहीं खाता है, जिससे उन असली पशुओं का चारा बचता है और ये उनका भाग्य है कि उनको वो चारा मिलता है। और देखिए, लुब्धस्य नश्यन्ति यशः पिशुनस्य मैत्री नष्टक्रियस्य कुलमर्थ परस्य धर्मा विद्याफलम व्यसनिनः कृपणस्य सौख्यम राज्यम प्रमत्त सचिवस्य नराधिपस्य। इसका मतलब क्या हुआ कि लुब्धस्य, लुब्धस्य माने लो, लालची, लोभी, लोभी व्यक्ति। लुब्धस्य नश्यन्ति यशा, लोभी व्यक्ति की क्या नष्ट हो जाता है? नश्यति यश, यशा, प्रसिद्धि नष्ट हो जाती है। पिशुनस्य मतलब पिशुन, पिशुन माने कहते हैं चापलूस को, पिशुनस्य मैत्री, चापलूस की दोस्ती नष्ट हो जाती है। और नष्ट क्रिया से कुलम अर्थ परस्य धर्मा, तो नष्ट क्रिया से कुल आ, न, मतलब आलसी व्यक्ति का वंश नष्ट हो जाता है। कुल, कुल माने वंश, आलसी व्यक्ति का वंश नष्ट हो जाता है। और अर्थ परस्य धर्म माने धन लोलुप को, धन का बहुत, अर्थ माने धन होता है, धन का बहुत ज़्यादा लालची व्यक्ति का, धन का, धन को संग्रह करने वाले व्यक्ति का धर्म नष्ट हो जाता है। और विद्या फलम व्यसनिना, व्यसनिना कहते हैं बुरी लत में लत वाले का क्या, क्या हो जाता है? विद्या नष्ट हो जाती है, बुरी लत वाले की विद्या नष्ट हो जाती है। और कृपणस्य सौख्यम, कृपण कहते हैं कंजूस को, कंजूस सौख्यम माने सुख, आनंद।
कंजूस व्यक्ति का आनंद नष्ट हो जाता है। वो कंजूस होगा तो कोई चीज़ का सुख भोग ही नहीं पाएगा, तो कंजूस व्यक्ति का आनंद नष्ट हो जाता है। और राज्यम प्रमत्त सचिवस्य, सचिव कहते हैं मंत्री, कैसे राजा के मंत्री का, प्रमत्त सचिवस्य नराधिपस्य, तो आडंबर पूर्ण मंत्री के राजा का राज्य बर्बाद हो जाता है। अब राजा का अधिकांश कार्य राज मंत्री करता है, तो जिसका मंत्री आडंबर पूर्ण होगा उसका राज्य समाप्त हो जाएगा, बर्बाद हो जाएगा। तो इसका पूरा अर्थ क्या हुआ कि लोभी व्यक्ति का की प्रसिद्धि नष्ट हो जाती है, चापलूस व्यक्ति की दोस्ती नष्ट हो जाती है, आलसी व्यक्ति का वंश नष्ट हो जाता है, और धन, ज़्यादा धन को पकड़ने वाला धन लोलुप का धर्म नष्ट हो जाता है, बुरी लत वाले की विद्या नष्ट हो जाती है, अकंजूस व्यक्ति का सुख नष्ट हो जाता है, आनंद नष्ट हो जाता है, आडंबर पूर्ण मंत्री के राजा का राज्य नष्ट हो जाता है। इसके बाद है
पीत्वा रसं तु कटुकं मधुरं समानं माधुर्यम् एव जन्मेन्य मधुमक्षिकासौ। संत तथैव समसज्जन दुर्जनानां श्रुत्वा वचा मधुर सूक्तम रसम सृजन्ति। अब इसका अर्थ क्या है कि यहाँ से स्टार्ट करिए आप कि मधुमक्षिकासौ, आसौ माने यह, मधुमक्षिका माने मधुमक्खी, यह मधुमक्खी कटुकम मधुरम समानम रसम पीत्वा, यह मधुमक्खी कड़वा या मीठा रस समान रूप से पीकर क्या करती है, माधुर्यम एव, माधुर्यम माने मीठा ही रस का निर और जन्मेन माने निर्माण करती है। मधुमक्खी चाहे कड़वा रस पिए या मीठा रस पिए, मगर वो शहद का ही निर्माण करती है। शहद कैसा होता है, मीठा होता है, तो कह रहे हैं मीठे का ही निर्माण करती है। किस प्रकार से, उसी प्रकार जिस प्रकार संत तथैव सम सज्जन दुर्जना नाम श्रुत्वा वचा मधुर सूक्तम रसम सृजन्ति। जिस प्रकार तथैव माने जिस प्रकार सज्जन, संत माने सज्जन लोग, सज्जन दुर्जना नाम, सज्जन और दुर्जन दोनों के साथ, दोनों के साथ समान व्यवहार करते हैं, दोनों की बातों को सुनकर समान व्यवहार करते हैं या या मीठी वाणी का ही निर्माण करते हैं। वचा मधुरम सूक्तम रसम सृजन्ति, मीठी वाणी का ही निर्माण करते हैं। सज्जन लोग हमेशा सदैव मीठी वाणी का ही प्रयोग करते हैं।
महतां प्रकृति सैव वर्धितानां परैरपि न जहाति निजं भावं संख्यासु लाकृतिर्यथा।
महताम प्रकृति माने बड़े लोगों की, प्रकृति माने स्वभाव, सैव वैसा ही, वर्धिता नाम बढ़ाए जाने पे या प्रशंसित प्रशंसित होने पर, परैर्व्यक्ति दूसरों के द्वारा भी। तो, तो इसका क्या मतलब हुआ कि परै परैर अपि दूसरों के द्वारा, वर्धिता नाम माने प्रशंसा पाने पर भी, महताम महापुरुषों का, प्रकृति माने स्वभाव, सैव माने वैसा ही रहता है, उनके स्वभाव में कोई परिवर्तन नहीं होता है। किनके? महापुरुषों के। तो दूसरों के द्वारा प्रशंसा पाने पर भी, दूसरों के द्वारा प्रशंसा पाने पर भी महापुरुषों का स्वभाव वैसा ही रहता है, अर्थात बदलता नहीं है। न जहाति निजम भावम संख्यासु लाकृति यथा, यथा माने जैसे संख्याओं में नौ आकार, नौ संख्या का आकार अपनी मौलिकता का त्याग नहीं करता है। अर्थात कहने का मतलब ये है कि प्रशंसा पाने पर महापुरुष अपना सरल और विनम्र स्वभाव नहीं छोड़ते हैं, उनका स्वभाव एक जैसा ही रहता है। ठीक है, अब दूसरा देखिए अर्थ क्या है। स्त्रियाम रोचमानायाम सर्वम तद रोचते कुलम तस्याम तो, तो रोचमानायाम सर्वमेव न रोचते। इसका अर्थ क्या हुआ कि स्त्रियाम माने स्त्रियों के, रोच रोचमानायाम माने प्रसन्न रहने पर, सर्व तद रोचते कुलम तो स्त्रियों के प्रसन्न रहने पर सारा परिवार प्रसन्न रहता है। इसमें बताया गया है कि जिस घर में स्त्रियाँ प्रसन्न रहती हैं उस घर में, उस घर का सारा परिवार प्रसन्न रहता है। अगर स्त्रियाँ दुखी रहती हैं तो पूरा परिवार ही दुखी रहता है। जहाँ स्त्रियाँ प्रसन्न रहती हैं वहाँ सारा परिवार प्रसन्न रहता है। तस्याम तव रोचमानायाम सर्वमेव न रोचते, और उनके अप्रसन्न रहने पर, और किसके, स्त्रियों के अप्रसन्न रहने पर अथवा अच्छा न लगने पर कुछ भी अच्छा नहीं लगता है। भाव ये है कि संपूर्ण परिवार की खुशहाली के लिए परिवार की स्त्री स्त्री का यथा योग सम्मान होना चाहिए, उसका प्रसन्न चित्त रहना आवश्यक है। ठीक है, अब आप इसके शब्दार्थ को पढ़िए और इन शब्दार्थों को याद करिए। ये शब्दार्थ बहुत इंपॉर्टेंट है। इन शब्दार्थ का जब तक आपको इसकी मीनिंग याद नहीं होगी तब तक आप इसको श्लोक के अर्थ को अच्छे से समझ नहीं पाएंगे।
चलिए अब इसकी अभ्यास कार्य करते हैं। पहला अभ्यास कार्य है कि पाठे दत्तानाम पद्यानाम सस्वर वाचनम कुरुत। पाठ में जो ये पद्य दिया गया है इसका सस्वर वाचन करिए। इसको हमने आपको बता दिया है, आप इसको स्वयं करें। फिर दूसरी एक्सरसाइज में क्या है, श्लोकांशेषु रिक्त स्थानानि पूरयत। श्लोक में जो रिक्त स्थान दिया गया है इसमें इसको आप पूरा करिए। अब इसको कैसे, पहला क्या है, समुद्र मासाद्य डैश, तो इसमें समुद्र मासाद्य भवन्ति पेया, समुद्र में जा कर के ये पीने लायक नहीं रहते हैं, ठीक है। फिर दूसरा है डैश वचा मधुर सूक्तम रसम सृजन्ति, क्या आएगा इसका, इस श्लोक में क्या दिया, श्रुत्वा वचा मधुर सूक्तम रसम सृजन्ति, तो इसमें आएगा श्रुत्वा। तद भागधेयम डैश पशूनाम, तो इसमें आएगा तद भागधेयम परमम पशूनाम। विद्याफलम डैश कृपणस्य सौख्यम, विद्याफलम व्यसनिनम कृपणस्य सौख्यम। स्त्रियाना स्त्रियाम डैश सर्वम तद डैश कुलम, तो स्त्रियाम रोच स्त्रियाम रोचमानायाम सर्वम तद रोचते कुलम। इस तरीके से आपको श्लोक का बचा हुआ अंश उसको पूरा करना है, ठीक है। अब दूसरी एक्सरसाइज में क्या है देखिए, प्रश्नानाम उत्तराणि एक पदेन लिखत, प्रश्नों का उत्तर एक पद में लिखना है। पहला प्रश्न है व्यसनिना किम नश्यन्ति, बुरी लत में बुरी लत में फंसकर क्या नष्ट होता है, तो क्या नष्ट होता है हमने पढ़ाया था अभी आपको, विद्या फलम, विद्या नष्ट हो जाती है। इसके बाद क्या आता है, कस्य यशा नश्यन्ति, यश किसका नष्ट हो जाता है, लालची व्यक्ति का, लुब क्या आएगा, लुब्धस्य। फिर मक्षिका मधुमक्षिका किम जनयति, मधुमक्खी क्या उत्पन्न करती है, तो मधुमक्खी क्या, माधुर्यम जनयति, मधुर रस। मधुर सूक्त रसम के सृजन्ति,
मीठी वाणी कौन बोलता है? तो इसमें लिखेंगे संतः।
अब अगली एक्सरसाइज में देखिए क्या है कि अधोलिखित तद्भव शब्दानां कृते पाठात् चित्वा संस्कृत पदानि लिखत। जो ये तद्भव शब्द लिखे हैं इसके आपको संस्कृत शब्द लिखने हैं। जैसे एक बताया गया है कंजूस को कृपणा कहते हैं, इसी तरीके से आपको सबके लिखने हैं। तो कड़वा को क्या कहते हैं, कटुकम। पूछ पूछ को क्या कहते हैं, पुच्छ। लोभी को लुब्धा। मधुमक्खी को मधुमक्षिका। तिनका को तृणम।
इस तरीके से आपको इन शब्दों के संस्कृत शब्द लिखने हैं। अगली एक्सरसाइज में देखिए क्या है, इसमें दिया गया अधोलिखितेषु वाक्येषु कर्तृपदम क्रियापदम च चित्वा लिखत। इसमें कर्ता लिखना है और इसमें क्रिया लिखनी है। वाक्य के अनुसार आपको कर्ता और क्रिया लिखनी है। जैसे एक दिया गया है, संता मधुर सूक्त रसम सृजंती। अब कर्ता इसका कौन है? संत है, संता आ गया। और क्रिया क्या है? सृजंती है। जो काम करता है वो क्रिया होता, जो काम का करने वाला कर्ता होता है और जो काम हो रहा है वो क्रिया होती है। ठीक है, ऐसे ही आपको आगे सब लिखना है। निर्गुणम प्राप्य भवन्ति दोषा। अब इसमें कर्ता क्या है? निर्गुणों के पास जाकर वो दोष हो जाता है, तो इसमें कर्ता क्या है? दोषा है। और क्रिया क्या है? भवंती हो जाते हैं। ठीक है, फिर गुणगेशु गुणा भवंती। अब गुणगेशु गुण, गुणियों में गुण होते हैं, तो इसमें गुण क्या है? कर्ता है, भवंती क्या है? क्रिया। मधुमक्षिका माधुर्यम जनेत। अब इसमें मधुमक्षिका जो है वो कर्ता है और जनेत क्या है? ये क्रिया है। पिशुनस्य मैत्री यशा ना, नाश्यति। तो इसमें कर्ता क्या है? मैत्री, मित्रता नष्ट हो जाती है, मैत्री इसमें कर्ता है और नश, नाश्यति ये क्रिया है। नद्या समुद्रमासाद्य अपेया भवन्ति। अब इसमें कर्ता क्या कौन है? नद्या और भवंती क्रिया है। ठीक है, इस तरीके से आपको कर्ता और क्रिया इसमें से छांट के लिखनी है। इसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट में क्या आता है? रेखांकितानि पदानि आधृत्य प्रश्न निर्माणम कुरुत। अब ये जो रेखांकित पद दिए हैं इन्हीं में से आपको प्रश्न का निर्माण करना है। जैसे गुणा गुणगेशु गुणा भवन्ति, गुण, गुण गुणियों में गुण होते हैं, तो इसमें गुणियों में गुण कौन होते हैं? तो गुणा की जगह क्या लिखेंगे? के, के गुणगेशु गुणा भवन्ति, के लिखेंगे। ये पुल्लिंग का है इसलिए इसमें कौन के लिए के आएगा। ठीक है, फिर उसके बाद नद्या सुस्वादुतोयः भवन्ति, नदी मीठे जल वाली होती हैं, तो नद्या है ये स्त्रीलिंग है, तो कौन के लिए क्या प्रयोग करेंगे? का, तो क्या का सुस्वादुतोया भवन्ति। लुब्धस्य यशा नश्यन्ति, लुब्धस्य का क्या? लालची का यश नष्ट हो जाता है, तो किसका नष्ट हो जाता है? किसका के लिए आएगा? कस्य। ठीक है, मधुमक्षिका माधुर्यम एव जनयति, मधुमक्षिका और मधुर रस ही बनाती है। तो इसका ये मधुमक्षिका क्या है? स्त्रीलिंग है, तो कौन के लिए क्या प्रयोग होगा? का। का माधुर्यो जनयति। आपको समझ में आ रहा है सब? उदाहरण अनुसारम पदानि पृथक कुरुत। उदाहरण के अनुसार पद को अलग करिए। जैसे एक दिया गया है समुद्र मासाद्य, अब इसको अलग अलग लिखना है। एक समुद्रम आसाद्य, समुद्रम लिखा है फिर आसाद्य लिखा है। इसी तरीके से आपको सबको करना है। जैसे माधुर्यम एव, माधुर्यमेव लिखा है तो लिखेंगे माधुर्यम प्लस एव। अल्पमेव, अल्पम प्लस एव। सर्वमेव, सर्वम प्लस एव। दैवमेव, दैवम प्लस एव। महात्मना मुक्ति तो महात्मनाम उक्ति। ठीक है, इस तरीके से इसको लिखेंगे। इस तरीके से आपका ये लेसन कंप्लीट हुआ। इस लेसन से संबंधित कुछ भी डाउट हो, किसी भी तरह का, आप हमको कमेंट्स बॉक्स में लिख के ज़रूर पूछें। धन्यवाद।